Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, सुपरटेट 2021 की लगातार धमाकेदार तैयारी में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। गुड इवनिंग एवरीवन। सभी लोग जल्दी से आज की क्लास में जुड़ जाइए और अगर आप लोगों को अपनी एक सीट पक्की करनी है तो ज़रूर सभी क्लासेस को प्रॉपर वे में देखते रहिए और हमारे साथ जैसे आपकी सुपरटेट की तैयारी कराई जा रही है तुरंत के तुरंत करते रहिए। तो दोस्तों, आपको बताते चलें, इसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए करंट अफेयर का आज आप सभी के सामने पार्ट नंबर नाइन लाए हैं। इसके पहले आपको करंट अफेयर के आठ पार्ट्स दिए गए हैं जो कि सुपरटेट 2021 की प्लेलिस्ट के अंतर्गत दिए गए हैं। आप लोग वहां पर जाकर उन सभी क्लासेस को देख सकते हैं। करंट अफेयर जो कि आपको कम से कम 25 अंक दिला सकता है। एक एक क्वेश्चन को, एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे ढंग से देखते रहिए और समझते रहिए। साथ ही साथ दोस्तों, शिक्षक भर्ती की पूरी सटीक तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और एक एक क्लास को जरूर टाइम टू टाइम देखते रहिए। जल्दी आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला। आज ये 2020 की हमारी अंतिम क्लास है, करंट अफेयर की क्लास है। जल्दी से अधिक से अधिक सभी लोग लाइक जरूर करिएगा और क्या आपका न्यू ईयर रिजोल्यूशन है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। सभी लोगों को नंबर शुभकामनाएं, आपका अगला वर्ष बहुत ही अच्छा बीते, बहुत ही अच्छे से आप लोग अपने जो भी लक्ष्य को पाना चाहें प्राप्त कर सकें। चलिए बढ़ते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने संन्यास ले लिया? तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अगस्त सितंबर के करंट अफेयर की और इसमें आपका सही क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना। इन दोनों लोगों ने आपका हाल ही में संन्यास लिया था। अगस्त सितंबर में इन लोगों ने क्रिकेट से संन्यास लिया था। दोनों लोगों ने एक साथ में ही संन्यास लिया था, इसलिए इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। किस राज्य सरकार में मंत्री व पूर्व क्रिकेटर चेतन चौहान जी का हाल ही में निधन हो गया? तो आपको पता होगा दोस्तों किस राज्य सरकार में मंत्री थे चेतन चौहान जी, इनका कोविड नाइन्टीन कोरोना के कारण निधन हो गया था। तो इसका आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चेतन चौहान का हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया था और ये उत्तर प्रदेश सरकार में केंद्रीय मंत्री थे, मंत्री थे और पूर्व क्रिकेटर थे। तो यहाँ पर आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने आ चुका है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार सबसे साफ शहर कौन सा है? सबसे स्वच्छ शहर कौन सा, ये आप लोगों को बताना है। स्वच्छता सर्वेक्षण हर वर्ष किया जाता था और ये लगातार चौथा वर्ष था जिस पर ये सर्वेक्षण किया गया और इस सर्वेक्षण के अंतर्गत जो नतीजे निकल कर आए उसमें एक बार फिर से चौथी बार मध्य प्रदेश का इंदौर शहर जो है ये फर्स्ट पोजीशन पर रहा। इंदौर शहर इसमें फर्स्ट पोजीशन पर रहा, तो इसका आपका सही आंसर यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद सेकंड नंबर की बात की जाए तो गुजरात के सूरत जो है वो सेकंड पोजीशन पर रहा और नवी मुंबई थर्ड पोजीशन पर रहा। तीनों आपको राज्य, तीनों शहरों के नाम आप लोगों को याद रखने जो कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन पर रहे। और आपको बता दें कि इंदौर शहर जो है ये लगातार आपका चौथी बार फर्स्ट पोजीशन पर रहा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के रिजल्ट आपके सितंबर में आए थे। हरदीप पुरी जो मंत्री थे उन्होंने इसकी।
याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने आ चुका है, देखिएगा जल्दी से। एक एक क्वेश्चन को साथ में ही याद करते रहिएगा। अगर कोई डाउट हो आप लोगों को तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते रहिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कम से कम समय में आपके लिए डेली लेकर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, किस देश ने भारत के लिए तीन मिलियन पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड लॉन्च किया है? तो दोस्तों किस देश ने किया है? भारत, भारत के लिए ये एक इनोवेशन चैलेंज फंड दिया गया है जो कि भारत में इनोवेटिव आइडियाज़, इनोवेशंस के लिए काम करने वाले लोगों को प्रोवाइड करने के लिए दिया गया और यह किया गया दोस्तों ब्रिटेन के द्वारा। यहाँ पर आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों ब्रिटेन ने ये तीन मिलियन डॉलर का पाउंड का इनोवेशन चैलेंज फंड भारत में हाल ही में लॉन्च किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने आ चुका, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, फिर से देख लीजिएगा सभी लोग। सत्यपाल मलिक को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? यहाँ पर आपको बताना दोस्तों, सत्यपाल मलिक को किस राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया। तो आपने सत्यपाल मलिक का नाम जरूर सुना होगा और यहाँ पर आपका सही आंसर है दोस्तों सी नंबर ऑप्शन, मेघालय का नया राज्यपाल सत्यपाल मलिक को बनाया गया। अगर बात की जाए इसके पहले ये गोवा के राज्यपाल रह चुके हैं और उसके पहले जम्मू कश्मीर के राज्यपाल थे। उसके बाद इनको जम्मू कश्मीर को जब केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया तब इनको गोवा का राज्यपाल बनाया गया और इसके बाद वर्तमान समय में ये मेघालय में राज्यपाल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस बैंक ने ग्राहकों को प्रोत्साहित करने के लिए डिजिटल अपनाएँ नामक एक अभियान का शुभारंभ किया है? तो दोस्तों लोगों को ग्राहकों क्रियाओं के लिए ऑनलाइन काम करने के लिए और घर से नेट बैंकिंग व अन्य यूपीआई व अन्य चीज़ों का प्रयोग करने के लिए डिजिटल अपनाएँ नामक एक अभियान शुरू किया गया है और ये ग्रामीण क्षेत्रों और पिछड़े क्षेत्रों के लिए मुख्य रूप से अभियान चालू किया गया था, जो कि पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी के द्वारा इस अभियान को शुरू किया गया। जी हाँ दोस्तों, इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन का। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन सेवन नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने है। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने किस संस्था के साथ साझेदारी में वेब प्लेटफॉर्म ई पाठशाला लॉन्च किया? तो दोस्तों अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ है, ये फुटबॉल का संगठन है और इसने एक संस्था के साथ मिलकर के ई पाठशाला नामक वेब पोर्टल लॉन्च किया है, वेब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है और यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, भारतीय खेल प्राधिकरण। इसके साथ मिलकर के ये एक ई पाठशाला वेब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जो कि बच्चों को घर बैठकर खेल की ट्रेनिंग देने के लिए, फुटबॉल की ट्रेनिंग देने के लिए शुरू किया गया। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। और आप लोगों को पता होगा दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा भी ई पाठशाला छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए एक प्रोग्राम चलाया जा रहा है जिसका वर्तमान समय में फेज टू चल रहा है। ये आपका वर्तमान समय में इसका फेज टू चल रहा है जिसके अंतर्गत ऑनलाइन क्लासेस, व्हाट्सएप के माध्यम से उनको डेली का डेली होमवर्क देना, ये सब कुछ चलाया जा रहा है। इसके बारे में आप लोगों को जरूर पता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पर। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रीय सुरक्षा किस देश ने राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देते हुए चीनी ऐप्स आईक्यूई और टेंसेंट पर बैन लगा दिया है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि भारत सरकार के द्वारा कुछ चाइनीज़ ऐप्स को बैन किया गया था, जिसमें लगभग 200 ऐप्स थीं जिनको धीरे-धीरे करके बैन किया गया था। लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं दूसरे देश की, और ये देश है ताइवान देश, चाइना के लगा हुआ देश है। और हमने आपको इसके बारे में पहले भी बताया था कि ये कई बार ऐसी गतिविधियाँ कर चुका है जो कि चाइना के खिलाफ हैं, क्योंकि ये चाइना के विरुद्ध उठने वाला देश है और चाइना इसको दबाने की कोशिश करता है। तो चाइनीज़ ऐप थी टेंसेंट, जो कि पबजी गेम मोबाइल आपने सुना होगा, टेंसेंट गेमिंग के अंतर्गत ही आने वाला गेम है, और इन सभी ऐप्स को ताइवान ने भी बंद कर दिया है। जब भारत में बैन किया गया उसके बाद इसे ताइवान में भी बैन कर दिया गया। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पर। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी सेवारत व सेवानिवृत्त सैनिकों को ग्राम पंचायत प्रॉपर्टी टैक्स से छूट देने का फैसला किया? यानी कि ग्राम पंचायत के जो प्रॉपर्टी टैक्स होता है उससे सभी जितने भी सेवारत या सेवानिवृत्त सैनिक हैं जो आर्मी वगैरह में थे, उन सभी को कोई टैक्स नहीं देना होगा, टैक्स में छूट की घोषणा की गई। और यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर ऑप्शन, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा ये एक बड़ा फैसला लिया गया। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। 10 नंबर क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने भारतीय केंद्रीय जल आयोग ने के साथ मिलकर के पिछले कई महीनों से पूरे भारत में बाढ़ पूर्वानुमान जारी करने की पहल की शुरुआत की? तो आपको अंतर्राष्ट्रीय संगठन का संस्था का नाम बताना है जिसने कि केंद्रीय जल आयोग के साथ मिलकर के जो भारत में बाढ़ आती थी उस पर पूर्वानुमान लगाने की शुरुआत की है। और इसका आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर ऑप्शन, गूगल के साथ मिलकर के ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और इसके अंतर्गत जहाँ पर भी बाढ़ आती है उसका पूर्वानुमान लगाने के लिए ये एक बहुत अच्छी पहल की शुरुआत की गई है। यहाँ पर आपका सही ऑप्शन सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। और जितने भी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे आपके कमेंट्स पढ़ने को मिल रहे हैं, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही आप सभी लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिए। डेली आपको क्लासेस दे रहे हैं, डेली आपके लिए अलग अलग क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं। चैप्टर वाइज क्लासेस भी दोस्तों जल्द ही सभी सब्जेक्ट की शुरू हो जाएंगी। संस्कृत की क्लास इस बार अभी तक नहीं ला पाए हैं, जल्दी आपको संस्कृत की क्लासेस भी मिलनी प्रारंभ हो जाएंगी। बस आप लोग सभी क्लासेस को देखते रहिए और अपना पूरा सपोर्ट बनाए रखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में किस प्रदेश ने घोषणा की कि प्रदेश की सरकारी नौकरियां अब केवल राज्य के बच्चों के लिए ही दी जाएंगी? यानी कि एक राज्य सरकार ने, एक प्रदेश ने घोषणा की थी कि वहां के बच्चों को ही सिर्फ उस राज्य में नौकरी मिलेगी। जैसे अलग-अलग राज्यों के अपने नियम होते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश में ऑल इंडिया के लोग एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं और बिहार में भी लगभग लगभग यही था। लेकिन आपके यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश सरकार की। मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में फैसला लिया है कि अब वहाँ के जो लोकल यानी कि मध्य प्रदेश के जो बच्चे हैं वो लोग ही वहाँ के एग्ज़ाम में बैठ सकेंगे, वहाँ पर नौकरी कर सकेंगे। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ संयुक्त आयोग की बैठक में के तेरहवें सत्र का आयोजन किया? तो दोस्तों भारत ने ये सऊदी अरब के साथ जो संयुक्त आयोग की बैठक रखी थी इसके तेरहवें सत्र का आयोजन हाल ही में किया गया था और इसका आपका सही ऑप्शन यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको हम अलग से आपको बता देंगे कि इन क्वेश्चंस को आपको छोड़ना नहीं है। बाकी जो जितनी भी चीज़ें पढ़ा रहे हैं आपको एक बार अपने दिमाग में तो बनाए ही रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में जीपी गर्ग को किस संस्था का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया? तो दोस्तों आपने नाम सुना होगा सेबी। सेबी एक ये आपकी संस्था होती है जो कि जो स्टॉक एक्सचेंज वगैरह होते हैं, शेयर मार्केट का काम होता है, उस पर नज़र रखने वाली सरकारी संस्था होती है। उसके कार्यकारी निदेशक जीपी गर्ग को बनाया गया है। सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा आपका ए नंबर ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि किस राज्य सरकार ने पढ़ाई तुहार पारा नामक एक नई छात्र केंद्रित योजना की शुरुआत की, शुरू करने की घोषणा की। तो पढ़ाई तुहार पारा ये एक छात्रों को केंद्रित करते हुए एक योजना शुरू गई की गई छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा देने के लिए, छात्रों की पढ़ाई को बाधित ना करने के लिए, और ये योजना शुरू की गई है दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। याद रखिएगा सभी लोग जितना भी पढ़ा रहे हैं एकदम सिलेक्टेड आपको पढ़ा रहे हैं, जरूर आप लोग देखते रहिए, कम से कम समय में सब कुछ कवर कर रहे हैं। अच्छा, अगला 15 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या दिया गया? मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों मानवाधिकार दिवस ह्यूमन राइट्स डे आपका मनाया जाता है 10 दिसंबर को। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। यूपी टेट में कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आप लोग याद रखिएगा मानवाधिकार दिवस जो है ये आपका 10 दिसंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। बिल्कुल एंड की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे ढंग से नोट कर लीजिएगा, याद करते रहिएगा। क्वेश्चन नंबर 16, हाल ही में किसको सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिएगा। तो दोस्तों बीएसएफ का जो महानिदेशक हाल ही में बनाया गया ये राकेश अस्थाना जी को बनाया गया है। यहाँ पर आपका सही ऑप्शन ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। राकेश अस्थाना जी को हाल ही में बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया। बीएसके कौमुदी को ये गृह सचिव में एक ऊंचे पद पर भेजा गया है और राकेश अस्थाना को बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन 17 नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने दारचूला जिले में भारत के साथ सीमा पर सशस्त्र पुलिस बल की एक बटालियन तैनात की है? तो आपको पता होगा दोस्तों भारत के अभी अपने पड़ोसी जो जिले जो देश हैं उनके साथ रिश्ते चीन की वजह से खराब हो गए हैं और उनमें एक नया देश शामिल हो गया जिसका नाम है नेपाल। नेपाल के साथ भी भारत के रिश्ते काफ़ी बिगड़ चुके हैं और दारचूला जिला जो आता है ये आपके नेपाल के अंतर्गत आने वाला जिला है जो कि भारत की सीमा को टच करता है।
हाल ही में यहाँ पर भी नेपाल ने अपनी एक बटालियन तैनात कर दी है, एक पुलिस फोर्स तैनात कर दिया है। तो आप लोगों को याद रखना, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। दारचूला जिला कहाँ पर आता है? ये आपका नेपाल में आता है, जो कि भारत की सीमा को टच करता है। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, 18 नंबर क्वेश्चन, जल्दी से देखिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी। दोस्तों आपको पीडीएफ वगैरह इसलिए नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि अलग से उपलब्ध नहीं है। जो भी पीडीएफ होंगी एक साथ क्लास पूरी होने के बाद आपको अपलोड कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने होने की वजह से आपको जो भी पीडीएफ वगैरह अभी नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि आपके लिए वीडियो तैयार करना, नोट्स तैयार करना, फिर उनको अपलोड करना और स्कूल भी जाना पड़ता है, इसकी वजह से समय की कमी के कारण आप लोग समझिएगा। लेकिन निश्चित मानिए आपका पूरा सिलेबस कम से कम समय में कंप्लीट कराएंगे। अभी आपके लिए एक पूरा एक कंप्लीट टेस्ट लेकर आ रहे हैं जिसमें आपसे 150 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन होंगे और आपके सुपर टेट के सिलेबस को ध्यान में रखे हुए बनाया जा रहा है, जो कि उम्मीद करते हैं हम लोग लगभग 10 जनवरी के आसपास आपको देना होगा। सभी लोग जरूर उससे जुड़िएगा। उम्मीद करते हैं जैसे ही उसके बारे में पेपर तैयार हो जाएगा आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अब हमारा अंतिम क्वेश्चन है आज का, हाल ही में किस देश ने भारत के चुनाव आ, किस दे, किसने भारत के चुनाव आयुक्त पद से इस्तीफा दे दिया है? तो आपको पता होगा दोस्तों, जो अशोक लवासा जी हैं, इन्होंने हाल ही में चुनाव आयुक्त के पद से इस्तीफा दे दिया था और इनको एक बैंक में ऊंचे पद पर, एक इंटरनेशनल बैंक में ऊंचे पद पर तैनात किया गया, उपाध्यक्ष के पद पर तैनात किया गया है, जिसकी वजह से इन्होंने चुनाव आयुक्त के पद से इस्तीफा दे दिया। अब आप लोगों को बताना है कि वर्तमान समय में इनके स्थान पर कौन चुनाव आयुक्त बनाए गए हैं। ये क्वेश्चन हम आपको पहले करा चुके हैं, तो उम्मीद करते हैं आपको जरूर याद होगा। आज की आपको क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा और टेस्ट की तैयारी अच्छे से करिएगा। सभी लोगों को टेस्ट देना है और ये टेस्ट आपको उम्मीद करेंगे, कोशिश करेंगे हम अपनी मोबाइल ऐप के माध्यम से ही आपको दिलवाएं ताकि आप सभी लोग उससे जुड़ सकें, आपको उसके बारे में पता लग सके। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में कल सुबह, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू दोस्तों, अपना ख्याल रखिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको आज की क्लास कैसी लगी।